तो माय डियर स्टूडेंट, आज के इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के समस्त में बीए 3rd Semester अर्थशास्त्र यानी Economics का पूरा का पूरा Model Paper Question Paper प्रस्तुत करने वाला हूं, जो कि ये previous year का है। जैसा कि आप देख ही पा रहे होंगे, ये पूरा का पूरा Model Paper Question Paper है और इस Model Paper Question Paper से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। कई सारे हेल्प मिलेंगी जो कि मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि जो अर्थशास्त्र का Model Paper Question Paper जब भी आप परीक्षा देने जाएंगे तो वो किस प्रकार का आएगा, इसकी जानकारी मिलेगी। दूसरी आपको ये जानकारी मिलेगी कि ऐसे कौन से कौन से क्वेश्चन हैं जो परीक्षा में बार बार रिपीट हो रहे हैं। कुछ कॉमन क्वेश्चन होते हैं वो हमेशा आते हैं, इस बार भी आएंगे, वो मैं आपको बताऊंगा। और इस बार जो आपकी परीक्षा होने वाली उसमें कौन कौन से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा चांस आने की, उसको मैं बताऊँगा। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल है, अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताएंगे जिनके आने की ज़्यादा चांस है और प्लस उनका उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी हम आपको देंगे, ठीक है। तो कॉपी और पेन दोनों ले लीजिए, क्योंकि जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा उनको नोट कर लीजिएगा, उनके हाई चांस होने आएंगे, ठीक है। प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, सेमेस्टर आपका थर्ड है, ठीक है। और previous year का Model Paper, सब्जेक्ट आपका अर्थशास्त्र है यानी कि Economics है, और question paper यानी प्रश्न पत्र का नाम है हिस्ट्री ऑफ Economics थॉट, ठीक है। तीन घंटे का समय मिला था previous year का Model Paper, हालांकि अब दो ही घंटे का समय मिलता है, ठीक है। और पूर्णांक पचहत्तर का था, ठीक है। और सबसे पहले खंड आ में आएंगे यानी कि अति लघुत्तरीय आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अति लघुत्तरीय क्वेश्चन का आंसर करने से पहले कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, कुछ दिशा निर्देश होती हैं। यहाँ पर यही बताया जाता है कि भैया वो अति लघुत्तरीय प्रश्न का जो उत्तर है वो आपको कितने शब्दों में देना है और उसके लिए आपको कितने नंबर मिलेंगे, ये जानकारी होती है और इसको आपको पढ़ लेना, उसी हिसाब से हर एक क्वेश्चन का आंसर करना है, ठीक है। तो ये जानकारी आप पढ़ लीजिएगा। तो अति लघुत्तरीय का जो सबसे पहला और प्रथम प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे कि कौटिल्य के अनुसार धन को परिभाषित कीजिए। कौटिल्य के बारे में आप नाम तो सुना ही होगा, ठीक है। कौटिल्य ने धन यानी कि जो आय कह सकते हैं वेल्थ जो है उसकी परिभाषा किस प्रकार दी है, ठीक है। आप सभी को मालूम है कि अर्थशास्त्र का मतलब ये फाइनेंस यानी रुपये पैसे से संबंधित, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो अर्थव्यवस्था से जुड़े आएंगे, ठीक है, यानी कि Economics यानी अर्थशास्त्र से जुड़े आएंगे, ओके। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए 99% उम्मीद है कि प्रश्न बचे, क्योंकि ज़्यादातर परीक्षाओं में previous year जो 2021, 22, 23 में परीक्षाएं हुई हैं उसमें प्रश्न आया था, इसलिए मैं बोल रहा हूँ इसको जरूर तैयार करें, ठीक है। नोट कर लीजिए ये वाला क्वेश्चन। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि बाहिर्गमन सिद्धांत क्या है। ये क्वेश्चन देखिए मेरे अनुसार नहीं चांस है आने की, ठीक है। बाकी आपके पास समय है तो ज़रूर तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर कर सकते हैं, मेरे अनुसार इग्नोर करें। अगला क्वेश्चन है कि वणिकवाद के अर्थ को समझाइए, ये भी इग्नोर करिए, ठीक है। हमारा उद्देश्य आपको वो सारे क्वेश्चन बताने का है जिनके सबसे ज़्यादा आने के चांस है, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा और क्वेश्चन आपके परीक्षा में 99% आएंगे भी, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एडम स्मिथ के दर्शन को बताइए। तो एडम स्मिथ एक प्रमुख अर्थशास्त्री और राजनीतिज्ञ हैं, बोल सकते हैं विद्वान हैं। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए 50-50 वाला है। ये क्वेश्चन कुछ परीक्षाओं में मतलब ऐसी पिछले वर्षों में कुछ टाइम पे आया है, मतलब कुछ यूनिवर्सिटी में आया है, कुछ में नहीं आया, तो इसलिए ये क्वेश्चन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता।
अगला क्वेश्चन 99% फंसेगा, नोट कर लीजिए। क्या सिसमांडी समाजवादी था? 90% उम्मीद है प्रश्न फंसे, क्योंकि ज़्यादातर परीक्षाओं में प्रश्न मतलब आया ही आया, तो इस बार भी पूरी उम्मीद है कि आएगा ही आएगा, नोट कर लीजिए। क्या सिसमांडी समाजवादी था? सिसमांडी एक प्रमुख विद्वान थे और आपको स्पष्ट करना है, क्लियर करना है कि समाजवादी था, इसके बारे में लिखना रामबाण क्वेश्चन है। और जो जो मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ उनका उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी आपको मिल जाएगी। बस क्वेश्चन नोट करते चलिए, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम खंड बाकी और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे लघु उत्तरीय क्वेश्चन। और लघु उत्तरीय क्वेश्चन का आंसर करने से पहले आपको इसमें भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, आपको पढ़ लेना है, ठीक है। कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएंगे, यहाँ पर लिखा पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। हम जो बात करते हैं साफ़ सुथरी और एग्जैक्ट बात करते हैं, ना आपका टाइम लॉस करते हैं, मुद्दे की बात करते हैं, कुल मिला के आप सभी को मालूम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के आर्थिक विचारों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। रामबाण question, doctor Bhimrao Ambedkar constitution के फादर हैं, कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान को लिखने वाले जन्मदाता हैं। तो सिंपल सी बात है कि इन्होंने भी कुछ आर्थिक यानी कि फाइनेंस को लेकर, रुपये पैसे को लेकर कुछ विचार प्रस्तुत किए हैं, उसके बारे में आपको लिखना, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन साबित होगा आपके एग्जाम के लिए। बहुत परीक्षाओं में पूछा गया है प्रश्न, मतलब हमेशा रिपीट हुआ। मेरी जानकारी के अनुसार जहाँ तक मुझे पिछले छः से सात सालों का एक्सपीरियंस है, ठीक है, उसमें ये क्वेश्चन हमेशा रिपीट हुआ है, तो नोट कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट फंसेगा। अगला क्वेश्चन है कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय के आर्थिक दर्शन पर प्रकाश डालिए। तो ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो इसलिए हम इसको इग्नोर करेंगे, ठीक है। बाकी आपकी इच्छा है तो इसका आंसर तैयार कर सकते हैं, मेरे अकॉर्डिंग इसको इग्नोर करेंगे। अगला क्वेश्चन गारंटी वाला है, नोट करिए। प्लेटो के आर्थिक विचार को संक्षिप्त में लिखिए। आर्थिक विचार का मतलब मैं आपको फिर से बता, मतलब कई बार बता चुका, फिर से सुन लीजिए। आर्थिक चीज़ें मतलब फाइनेंस से जुड़ी, रुपये पैसे से जुड़ी, ठीक है, धन दौलत से जुड़ी। तो इन्होंने आप कैसे रुपये को सेव कर सकते हैं, अपना बिजनेस कैसे ग्रो कर सकते हैं, आर्थिक रूप से आप कैसे स्ट्रोंग हो सकते हैं, वो चाहे आप हो, चाहे समाज हो, या फिर देश हो, या फिर राज्य हो, कोई भी हो, तो इनके कुछ विचार प्रस्तुत हुए हैं और इन्होंने किए भी हैं। प्लेटो ने, जो कि एक प्रमुख समाजशास्त्री और अर्थशास्त्री भी हैं, इनके विचार आपको बताना, जो कि एक रामबाण हंड्रेड परसेंट आने वाला क्वेश्चन है, हमेशा रिपीट हुआ, इस बार भी उम्मीद है हर पक्का आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि धन के परिभ्रमण सिद्धांत को समझाइए। ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, इसलिए इग्नोर करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यदि माल्थस जीवित होता तो क्या वह नौ माल्थसवादी होता, बताइए, ठीक है। ये क्वेश्चन इग्नोर करिए, मतलब कि आता है कुछ परीक्षाओं में आया, हमेशा नहीं आया। तो माल्थस एक प्रमुख विद्वान है जो कि अर्थशास्त्र अर्थशास्त्री हैं और हमेशा रिपीट नहीं हुआ है, तो आ भी सकता नहीं भी आ सकता, लेकिन उम्मीद मान के चलिए। अगर मान लीजिए एग्जाम को दस ही पंद्रह दिन बचे हैं तो मत तैयार करिए, और 20 दिन से ज़्यादा बचे मतलब एक महीने, डेढ़ महीने तो इसका आंसर तैयार कर सकते हैं। और अगला जो क्वेश्चन प्रस्तुत होने जा रहा है गारंटी वाला है कि पूर्ति अपनी मांग स्वयं उत्पन्न करती है, व्याख्या कीजिए। पूर्ति यानी कि जब किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, तो सिंपल सी बात है कि उस चीज़ को पाएगा, ठीक है, उस चीज़ को मांगेगा, ठीक है, तो वही कहा गया पूर्ति जो है, जब पूर्ति करनी होती है तो मांग स्वयं उत्पन्न करती है, मतलब अपने भाई किसी चीज़ की कमी है तो वो पूरा करने के लिए स्वयं कार्य करेगी। जैसे कि हमें भूख लगी है तो हम खुद सोचेंगे कि हम अपना खाना बनाएँ, पकाएँ या फिर खोज करें कैसे हमें भोजन मिलेगा, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि प्रश्न फंसेगा। अगला क्वेश्चन प्रस्तुत है कि मार्शल जो कि एक प्रमुख विद्वान हैं, इनके प्रतिनिधि फर्म की अवधारणा का विश्लेषण कीजिए। भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, मेरे मेरे अनुसार इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बॉम बावर्क के ब्याज सिद्धांत को स्पष्ट कीजिए। भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये लहे, ये मतलब कि ये रहे लघु उत्तरीय टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने के चांस है, उनकी जानकारी दी। अब आ जाएँगे हम खंडसा की ओर, जहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तरीय भी बोलते हैं, ठीक है। और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का आंसर करने से पहले इसमें भी कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, भैया कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना, कितने नंबर मिलेंगे, आपको पढ़ लेना है। इंग्लिश हिंदी दोनों में दिया गया है, ठीक है। तो दीर्घ उत्तर यानी कि विस्तृत उत्तरीय का पहला क्वेश्चन जो कि रामबाण हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी के आर्थिक विचारों की समीक्षा कीजिए, वर्तमान भारतीय परिस्थितियों में आप उनके विचार को कहाँ तक उपयुक्त समझते हैं। पंडित सॉरी महात्मा गांधी जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का नाम आ गया है याद, ठीक है। और महात्मा गांधी जी ने फाइनेंस को यानी कि इन्होंने बहुत सारे अपने कुटीर उद्योग पे, कुटीर उद्योग को इन्होंने बहुत ही ज़्यादा आगे बढ़ाने का कार्य किया है, बहुत ही लोगों को प्रोत्साहित किया है। लोग छोटे-छोटे काम करके अपने घर पे बिजनेस करके अच्छे तरह से अपने आप को, समाज को, सोसाइटी को, देश को स्ट्रोंग कर सकते हैं। और उसी तरह आपको यहाँ पर लिखना भी है कि महात्मा गांधी जी के कुछ फाइनेंस को लेकर आर्थिक चीज़, आर्थिक विचार क्या-क्या इन्होंने बताए हैं, उस चीज़ को लिखना है। और वर्तमान में इस समय भारतीय परिस्थितियों में आप उनके विचार कहाँ तक उपयुक्त समझते हैं, यानी कि महात्मा गांधी जी ने जो आर्थिक यानी फाइनेंस को लेकर जो विचार दिए हैं, ठीक है, वो इस समय में, करंट समय में, ठीक है, इस समय करंट समय में भारतीय लोगों की जो परिस्थितियाँ हैं, उनके जो विचार हैं महात्मा गांधी जी के, वो कहाँ तक उपयोगी हैं या फिर कहाँ तक काम कर रहे हैं महात्मा जी, महात्मा जी के जो आर्थिक विचार थे इस समय किस प्रकार काम कर रहे हैं, किस तरह हमें उपयोग में उनके विचार ला रहे हैं या फिर इनके विचारों से हमें सीख मिल रही है या फिर हमको कुछ जानने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपको लिखना जो कि ग्राम क्वेश्चन नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि आर्थिक विचार में अमर्त्य सेन के योगदान का वर्णन कीजिए, बहुत कम आता है, मेरे अनुसार इग्नोर कर सकते हैं। अरस्तु गारंटी वाला क्वेश्चन आ गया, नोट करिए।
अरस्तु एक प्रमुख विद्वान हैं और इनसे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है, हमेशा रिपीट होता है, फिर से बोलूँगा हमेशा, क्योंकि इसको आपको तैयार करना है, क्योंकि ये रामबाण क्वेश्चन है। अरस्तु ने आर्थिक विचार को किस प्रकार बताया है और आपको इसका आंसर ज़रूर तैयार करना है। अभी इनका आंसर कहाँ पर मिलेगा उसकी जानकारी मिल जाएगी, लेकिन क्वेश्चन नोट करिए। अरस्तु के आर्थिक विचार या फिर आर्थिक विचारों को विस्तार से समझाइए, बहुत ही रामबाण क्वेश्चन नोट करिए। अगला है कि वणिकवाद के प्रमुख आर्थिक सिद्धांत की विवेचना कीजिए, बहुत कम आता है इसलिए हम इसको इग्नोर करने के लिए बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन भी आप सभी के लिए 80% उम्मीद एक फंसेगा। माल्थस के आर्थिक विचार क्या क्या इन्होंने फाइनेंस को लेकर, सिंपल सी बात, आर्थिक विचार का मतलब मैं आपको बार बार बता चुका हूँ और इन्होंने किस प्रकार बताए हैं। भाई सब चीज़ के अलग अलग मतलब होते हैं और हर इंसान के अलग अलग विचार होते हैं, ठीक है। हर इंसान के अपने अपने अलग अलग सोच होती है, अपने अपने टिप्पणी होती है, अपने विचार होते हैं। कोई भी टॉपिक ले लीजिए, ठीक है, तो कोई भी मान लीजिए कोई भी घर है बनाना है, तो अगर आप किसी भी मिस्त्री से मिलेंगे, ठीक है, तो जितने भी मिस्त्री से मिलेंगे सब लगभग लगभग अपने अपने विचार बताएंगे। बनेगी बिल्डिंग, तय तो है कि बिल्डिंग ही बनेगी, वो घर ही बनेगा, लेकिन जो विचार होंगे, बनाने का जो तरीका होगा, जो उसमें मटेरियल लगेगा, उसमें डिफरेंस होगा ज़रूर, ठीक है। तो इसलिए हर एक इंसान की सोच नहीं मिलती है। उसी तरह ये प्रमुख जो विद्वान हैं, हमारे देश के जो नेता हैं, ठीक है, पुराने, इन्होंने अपने अपने विचार कैसे प्रस्तुत किए हैं आर्थिक चीज़ को लेकर, वही आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। नोट कर लीजिए। इस मंडी वाला भी क्वेश्चन आएगा, आता है हमेशा, नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है। और ऊपर वाला भी था माल्थस वाला। और पीगू ये बहुत कम आता आपके ऊपर है, आप तैयार भी कर सकते, इग्नोर भी करते। जीवन से भी बहुत कम आता, हमेशा नहीं आता, पढ़ भी सकते, इग्नोर भी कर सकते, ठीक है। तो ये रहा बीए का पूरा का पूरा economics यानी अर्थशास्त्र का पूरा का पूरा Model Paper जो कि 3rd Semester का था। इस बार जो भी स्टूडेंट परीक्षा देने वाले हैं, मेरा अगर माने तो इस Model Paper में, इस question paper में जितने में दिए गए क्वेश्चन हैं सभी का आंसर तैयार कर सकते हैं। खास करके जो मैं क्वेश्चन आपको बताया हूँ इस Model Paper के माध्यम से, इस Model Paper से कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं उनकी जानकारी जो मैंने आपको दी है कि ये आ सकते हैं, उनका आंसर ज़रूर करा तैयार करें। हालांकि अर्थशास्त्र में मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे यही क्वेश्चन आएंगे, लेकिन इस Model Paper से जो जो क्वेश्चन आ सकते हैं उनकी जानकारी मैं आपको दिया हूँ, ठीक है। तो ज़रूर इनका आंसर तैयार करें। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर जो है आप लोगों को अगर सीरीज है, क्वेश्चन बैंक है, बुक है तो उसमें पढ़ लीजिएगा। अगर कुछ भी नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम, व्हाट्सअप से और हमारी वेबसाइट से ज्वाइन होकर वहाँ से आप इनका आंसर प्राप्त कर सकते हैं मैसेज करके, या फिर सिंपल तरीका मैं आपको बता दे रहा हूँ अभी के लिए। इन सभी प्रश्नों का उत्तर सबके मोबाइल में इंटरनेट है और गूगल पे जाइए, वहाँ पर टाइप कर दीजिए कौटिल्य के अनुसार धन को, धन की परिभाषा, आपके समस्त आंसर आ जाएगा। आप पढ़ लीजिएगा और उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आप बाद में भी पढ़ते रहें। इसी तरह आप प्रिपेयर कर सकते हैं। बाकी जितना भी हो सकेगा हम अपना आप अपने आप 100% अपना दे देंगे, आपका पूरा सपोर्ट करेंगे। बस आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल को ज्वाइन करे रहिए ताकि आप लोगों को जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो ज़रूरत के आप लोगों को मटेरियल है स्टडी, वो मिलता रहे इस चैनल के माध्यम से। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।